सच्ची सफलता। किसी गांव में रामू नाम का एक युवक रहता था। रामू गरीब परिवार से था, लेकिन उसकी आंखों में बड़े सपने थे। उसे हमेशा से अपने परिवार की हालत सुधारने और समाज में अपनी पहचान बनाने की लालसा थी, लेकिन जीवन की कठिनाइयों और संसाधनों की कमी के कारण उसके सपने धुंधले होते जा रहे थे। रामू के गांव में एक प्राचीन मंदिर था, जहां हर रोज कई श्रद्धालु आते थे। रामू ने सोचा कि अगर वह मंदिर के पुजारी से सलाह ले तो शायद उसे अपने जीवन का सही मार्ग मिल जाए। एक दिन वह हिम्मत जुटाकर मंदिर के पुजारी के पास गया और अपनी समस्याएं और सपने उनके सामने रखे। पुजारी ने रामू की बातों को ध्यान से सुना और उसे एक कहानी सुनाई। उन्होंने कहा, एक बार एक किसान था जो अपने खेत में मेहनत से काम करता था। एक दिन उसने अपने खेत में एक बड़ा पत्थर देखा जो उसकी फसल उगाने में बाधा डाल रहा था। किसान ने ठान लिया कि वह उस पत्थर को हटाएगा। किसान ने अपनी पूरी ताकत लगाई, लेकिन पत्थर हिलता भी नहीं था। कई दिनों तक उसने कोशिश की, फिर भी सफलता नहीं मिली। तब उसने सोचा कि क्यों न किसी की मदद ली जाए। उसने गांव के कुछ लोगों को बुलाया और सबने मिलकर पत्थर को हटाने का प्रयास किया। अंततः वे सफल हुए और किसान ने वहां अपनी फसल उगाई, जो बहुत ही अच्छी हुई। पुजारी ने रामू से कहा, इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि कभी-कभी हमें सफलता पाने के लिए अकेले नहीं, बल्कि दूसरों की मदद की जरूरत होती है। मेहनत और सहयोग से ही हम अपने सपनों को साकार कर सकते हैं। रामू ने पुजारी की बात को गहराई से समझा और निर्णय लिया कि वह हार नहीं मानेगा। उसने गांव के कुछ शिक्षित और सफल लोगों से मार्गदर्शन मांगा। उन्होंने रामू को उसकी शिक्षा और कौशल को बढ़ाने के लिए प्रेरित किया। रामू ने गांव के लोगों के सहयोग से एक छोटी दुकान खोली, जहां वह हस्तशिल्प के सामान बेचने लगा। धीरे-धीरे उसकी मेहनत रंग लाई और उसकी दुकान सफल होने लगी। उसने अपनी आय का कुछ हिस्सा अपनी शिक्षा पर खर्च किया और बाकी पैसे से अपने परिवार की मदद की। रामू की मेहनत और आत्मविश्वास ने उसे एक सफल उद्यमी बना दिया। अब वह अपने गांव में ही नहीं, बल्कि आसपास के इलाकों में भी प्रसिद्ध हो गया। रामू की सफलता की कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि मेहनत, आत्मविश्वास और सही मार्गदर्शन से हम किसी भी बाधा को पार कर सकते हैं। अगर हमारे पास सपने हैं और उन्हें पूरा करने की दृढ़ इच्छा शक्ति है, तो हम निश्चित ही सफलता की ऊंचाइयों को छू सकते हैं। रामू की तरह हमें भी कभी हार नहीं माननी चाहिए और अपने सपनों को साकार करने के लिए निरंतर प्रयास करते रहना चाहिए।
अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।